हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए एक शानदार Recipe लेके आई हूँ। एक्चुअली आज सुबह में क्या हुआ, मैं बच्चों का लंच पैक कर रही थी। जो लंच पैक मैं कर रही थी वो दोनों ही बच्चों को नहीं चाहिए था। एक्चुअली मैं उनके लिए सब्जी रोटी पैक कर रही थी। मैंने भिंडी, आलू भिंडी का सब्जी बनाया था, रोटी बनाया था, दोनों ने मना कर दिया। फिर मैंने ये ब्रेड मंगाया, ब्राउन ब्रेड है ये, और बनाना चॉकलेट घर में रखा ही हुआ था। I thought मैं उनके लिए कुछ अलग सा सैंडविच बना करके देती हूँ जो दोनों को पसंद आ जाए। मैंने ब्रेड लिया है, ब्रेड के स्लाइस के ऊपर ये chocolate सिरप ऐड कर लेना है इस तरीके से। और बनाना मैंने लिया है, इसका पतला पतला स्लाइस कट करके पूरे ब्रेड पे लगा देना है। आपके पास कोई भी फ्रूट हो, कुछ भी फ्रूट आप इसमें ऐड कर सकते हो। और बच्चों के लिए ये सैंडविच काफ़ी अच्छा रहता है, इसके बहाने बच्चे फ्रूट्स भी खा लेते हैं और ये सैंडविच मिनटों में बन के रेडी हो जाता है और स्कूल टिफ़िन के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। आप ये Recipe ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपके बच्चों को ये Recipe बहुत ही पसंद आएगी। मैंने दोनों के लंच में ये रखा था, दोनों भाइयों को बहुत ही पसंद आया था। यहाँ पे ये बनाना चॉकलेट सैंडविच बन करके रेडी हो गया है। मैं इसको टिफ़िन में रख दूँगी, दो दो पीस में यहाँ पे रख दूँगी। मैंने ये रख भी दिया था, फिर मुझको ये थोड़ा कम लगा। और सुबह का ये जो मैंने भिंडी बनाया था, भिंडी आलू का सब्ज़ी, वो थोड़ा बचा हुआ था, ब्रेड भी थोड़ा बच गया था, तो मैंने एक सैंडविच उसका भी बनाया है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। ये ब्रेड लिया है मैंने, दो टमाटो केचप इस पर इस तरीके से ऐड कर लेना है। और कोई भी भाजी आपके पास है, जैसे आपने आलू का बनाया है, गोभी का बनाया है, सूखा कोई भी सब्जी ले करके ब्रेड पे ऐड कर देना है। आप चाहो तो तवे के ऊपर इनको सेक भी सकते हो, बट मैंने बच्चों के लिए ऐसे ही यहाँ पे रख दिया है। मैंने सुबह में आलू भिंडी बनाया था, तो भिंडी तो मैंने कम ही ऐड किया है, मैंने आलू ज़्यादा ले लिया। ब्रेड के ऊपर इस तरीके से लगा देना है और बस कट करके मैंने दोनों के लंच बॉक्स में ही रख दिया था। और दोनों को दोनों ही सैंडविच काफ़ी पसंद आए, तो आप एक बार ज़रूर से अपने बच्चों के लिए बनाइएगा, बिलीव मी आपके बच्चों को पसंद आएंगे। यहाँ पे भाजी सैंडविच और बनाना चॉकलेट सैंडविच बन कर के रेडी हो गया है। दोनों के लंच बॉक्स हो गए हैं पैक। Recipe पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और बना के ज़रूर से देखिएगा। Thank you for watching.